जय हिंद दोस्तों, SSC GD 2024 की नई भर्ती आ चुकी है और इसके फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो चुके हैं और इसका लास्ट डेट 31 दिसंबर 2023 रहने वाला है। तो इसके लिए कौन से ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो हमें अभी से बना लेना चाहिए। अगर इस Document में एक भी गलती हो गया तो बाद में जब SSC GD का Document verification होगा तो आपको Reject कर दिया जाएगा। छोटी सी गलती और एसएससी आपको भाई Document verification बाहर कर देगा और वहां पे लोग कुछ सुनते भी नहीं है। तो क्रुशियल डेट से पहले का आपको सारा Document बना के रेडी कर लेना है और कौन कौन से ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो हमें अभी से बनाने हैं और डॉक्यूमेंट्स अगर गलती है तो उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट्स में गलती होने के बावजूद हम इसे कैसे करेक्शन कर पाएंगे। तो सारे Document का जितना भी आपका डाउट है SSC GD की भर्ती को लेके, सारा डाउट इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। बस वीडियो आप दूसरे तक जरूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। तो इसका क्रूशियल डेट दोस्तों कब का है, तो देखिए 31 दिसंबर 2023 से पहले का आपका सारा Document होना चाहिए। अगर बात का होगा तो फिर भैया एसएससी का Document verification जो भी ऑफिसर बैठा होगा ये उसके हाथ में वो एक्सेप्ट करेगा कि नहीं करेगा। तो ऐसा भाई रिस्क लेने की क्या जरूरत है, उससे पहले का Document बना लेने से कोई प्रॉब्लम है क्या? कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इससे पहले आपके सारे Document आपको रेडी करने हैं। SSC GD की भर्ती में जो सबसे मेन Document होता है वो क्या होता है, वो होता है आपके टेंथ के सर्टिफिकेट, क्योंकि टेंथ बेसिस पे ये वैकेंसी निकाली गई है। तो मैट्रिक का सर्टिफिकेट इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट Document में एक आता है। मैट्रिक सर्टिफिकेट में दोस्तों आपका नाम सही होने चाहिए, आपकी मम्मी का नाम सही होना चाहिए, आपके पापा का नाम सही होना चाहिए। अगर इसमें कुछ गलती है तो भी दोस्तों कोई दिक्कत नहीं, मैट्रिक सर्टिफिकेट में जैसा आपके नाम दिया गया मम्मी पापा का वैसे ही आपको फॉर्म सबमिट करना है। अगर दोस्तों उसको आप अंडरस्टैंड कुछ करोगे तो बाद में Document verification आपको दिक्कत होगा। तो जैसे मैट्रिक सर्टिफिकेट मम्मी पापा का नाम है वैसे ही फॉर्म अप्लाई के टाइम पे सबमिट कर देना है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बाद बाकी आपने वो सबमिट कर दिया, जो भी आपने हायर एजुकेशन वहां पे दिया है वो एजुकेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। Document verification टाइम पे वो सारे हायर सर्टिफिकेट मांगे जाते हैं। जैसे मैट्रिक आपने दे दिया कि हाँ मैंने टेंथ बेसिस पे अप्लाई किया है, आपके हायर एजुकेशन बोला आपने ग्रेजुएशन दे दिया, जबकि आपका ग्रेजुएशन है ही नहीं, आपका प्लस टू प्लस टू है। तो बाद बाकी जब वहाँ पे ग्रेजुएशन नहीं होगा तो भी आपको Reject कर दिया जाएगा। और अगले साल बहुत सारे बच्चों को इस कारण की वजह से भी Reject किया गया था। वहां पे कोई सुनने वाला ही नहीं है। आप जितना भी लोग को समझाने की कोशिश करोगे वो लोग बिल्कुल भी नहीं समझेंगे मेरे दोस्त, वो डायरेक्ट आपको रिजेक्शन दिलाएंगे कि आपने हायर एजुकेशन में ग्रेजुएशन दिया था, आपके पास है ही नहीं, आप मैट्रिक पास हो तो आपने कैसे डाल दिया। तो ये गलती नहीं करनी है। नेट कैफे वाला फॉर्म भरता है तो भाई पूरा ध्यान से खुद जाना है, क्योंकि देखो नौकरी आपको लेनी है, नेट कैफे वाले को नौकरी नहीं लेनी है, उसे बस तीस रुपए चालीस रुपए कमाने से मतलब है। तो नौकरी आपको लेना है तो आपको वहां पे फोकस करना पड़ेगा। तो उसको भाई ठीक से आपको वहां पे फॉर्म अप्लाई करने टाइम ये सब देखना पड़ेगा। जो भी हायर एजुकेशन है वही देना, मैट्रिक सर्टिफिकेट के हिसाब से है। अगर हायर एजुकेशन में कुछ गलती है मम्मी पापा का नाम हटा देना, मैट्रिक खाली डाल देना। बाद में दोस्तों आप जब वहाँ पे नौकरी पा जाओगे तो आपने हायर एजुकेशन आपने दिया हो चाहे ना दिया हो, आप दोस्तों बाद में वहाँ फॉर्म भर के भी वहाँ पे अप्लाई कर पाओगे, इससे कोई दिक्कत नहीं। बहुत सारे लोगों ने ज्वाइनिंग की है और बहुत सारे लोग मेरे फौज में हैं जान पहचान वाले, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अप्रोक्स 500 से 600 आदमी को मैं जानता हूँ जो कि नेक्स्ट ईयर SSC GD की भर्ती में नौकरी पाए थे और सब सर्विस कर भी रहे हैं। एक फोन आएगा तो सब का डिटेल निकल जाएगा, कोई बहुत बड़ी चीज़ है नहीं ये सब।
तो ये दोस्तों ऐसा वहां पे होता है। इसके बाद दोस्तों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Document है वो है क्या है, मूल निवास प्रमाण पत्र, जिसे हम डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी कहते हैं। अब ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट कितना पुराना चल जाता है, तो अगर तीन साल का दोस्तों आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट तीन साल से ज्यादा पुराना है तो नहीं चलेगा, लेकिन तीन साल के अंदर जो भी आपने डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाया होगा मूल निवास प्रमाण पत्र, वो दोस्तों चल जाएगा। अब मूल निवास प्रमाण पत्र क्या सेंट्रल लेवल का होता है? जी नहीं, मूल निवास प्रमाण पत्र सेंट्रल लेवल का नहीं होता, ये स्टेट लेवल का ही होता है। और इसमें दोस्तों एक बार आपने बना लिया मूल निवास प्रमाण पत्र, कोई भी दिक्कत नहीं, तीन साल तक वैलिड होता है। और then दोस्तों इसके बाद आपके जो सबसे मेजर Document है वो है आपके caste certificate, S C, S T, O B C, ये सब दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट जो होते हैं, बहुत लोग स्टेट का बना लेते हैं लेकिन सेंट्रल का नहीं बनाते। तो स्टेट कास्ट सर्टिफिकेट वहां पे एक्सेप्ट नहीं होता है Document verification में, वो आपको वहां से हटा देगा, बोलेगा सेंट्रल लेवल का आप कास्ट सर्टिफिकेट बना के लेके आइए। तो सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट बनाना हमें बहुत ही जरूरी है। अब सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट कैसे बनते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, वहाँ पे एनेक्सा दिया हुआ है, जैसे एनेक्सा फोर हो गया, ठीक है, एनेक्सा थ्री हो गया, ठीक है। तो इस टाइप के जो एनेक्सा दिया हुआ इसी हिसाब से आपको सब कुछ Document रेडी करना है। इसके नोटिफिकेशन में ही मेंशन किया है, यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आपके पास नहीं है प्रोफॉर्मा तो मैं आपको S C, S T, O B C का सेंट्रल लेवल का परफॉर्म वहाँ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, जो फॉर्मेट होता है उसका, वो दोस्तों मैं टेलीग्राम चैनल अवेलेबल हो जाएगा। टेलीग्राम चैनल वीडियो का डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में पिन कर दूंगा, वहां से जाके इसके फॉर्मेट का आप डाउनलोड कर लेना। तो वो दोस्तों सेंट्रल लेवल के फॉर्मेट में आपको चाहिए, S C, S T, O B C, ये आप सेंट्रल लेवल फॉर्मेट बना लेना बस दोस्तों। इसके बाद जो Document आते हैं, आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, वोटर कार्ड हो गया। इसमें अगर कहीं भी Document में मम्मी पापा का नाम गलत है आधार कार्ड में, तो आधार कार्ड तो मेरे दोस्त फटाफट सही हो जाता है, दो से एक, एक महीना भी नहीं लगता भाई, दस बीस दिन में, आजकल तो ऑनलाइन सिस्टम हो गया, दो तीन दिन में, चार पांच दिन में ठीक हो जाता है। तो उसको ठीक करा लो जो भी गलती है। अब दोस्तों अगर उसको ठीक नहीं भी करा पा रहे तो वोटर कार्ड लेके चल जाना। और अगर कोई Document में आपकी प्रॉब्लम है, जैसे कि दोस्तों मैट्रिक सर्टिफिकेट हो गया, प्लस टू सर्टिफिकेट में, देखिए मैट्रिक में जो नाम है वही डालना, प्लस टू में आपका कोई Document में गलती है जो कि मैट्रिक में जैसा नाम है ऐसा प्लस टू में नहीं है, तो उसके लिए दोस्तों एफिडेविट आप बना के ले जाना। नेक्स्ट ईयर के सारे भर्ती में जितने भी दोस्तों सेंटर थे वहां पे एफिडेविट एक्सेप्ट किए जा रहे थे, बस दो तीन ऐसे सेंटर थे जो कि बिहार के थे जहाँ पे एफिडेविट एक्सेप्ट नहीं किया गया, तो एफिडेविट एक्सेप्ट हो जाता है, बट वो दोस्तों छोटे मोटे प्रॉब्लम में होता है, मेजर प्रॉब्लम में एफिडेविट एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। जैसे कि रेजिडेंट सर्टिफिकेट में बहुत बड़ा झोल झपाटा कर देते हैं, आप रहने वाले हो बिहार के, आपने बना लिया आसाम का, और फिर भैया आपके पास है ही नहीं आसाम का, तो उस टाइम पे भैया वो सब झोल झपाटा एक्सेप्ट नहीं होता, ये छोटे मोटे एक्सेप्ट हो जाते हैं, उसके लिए परेशान नहीं होना है, ठीक है ना। तो वो दोस्तों आपको आधार कार्ड पैन कार्ड टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं भी है तो वोटर कार्ड भी वहां पे लेके जा सकते हो, वो भी एक्सेप्ट हो जाएगा। ये दोस्तों मेजर Document है जो कि आपके पास होने चाहिए। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं एनसी सर्टिफिकेट में हमारी मम्मी का नाम गलत है, पापा का नाम गलत है, तो भाई अगर नाम गलत है तो एफिडेविट बनवा के वहां पे लेके जाना, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, वो एफिडेविट वहां पे एक्सेप्ट की जाती है। Then दोस्तों और एक बात, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनका SSC GD के विंटर एग्जाम के लिए बिल्कुल भी सिलेबस कंप्लीट नहीं है, ना ही उन्हें मैथ कुछ आता है, ना ही रीजनिंग आता है, ना ही जीके आता है, ना ही जीएस आता है। तो जिन बच्चों का सिलेबस कंप्लीट नहीं है, बहुत ज्यादा कमजोर है, उनके लिए चक्षु पब्लिकेशन की BEST GUIDE BOOK मार्केट में आ चुकी है, जिसमें मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस का पूरा दोस्तों स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक सब कुछ बताया हुआ, कैसे मैथ के क्वेश्चन बनते हैं, प्रॉफिट लॉस कैसे बनता है, एलसीएम कैसे बनता है, तो ये सब कुछ बताइए, एक आपकी गाइड बुक है, ठीक है। ये पूरा पूरा आपको गाइड कर देगा SSC GD की नई भर्ती के लिए। तो ये एक आपकी गाइड बेस्ट बुक आ चुकी है चक्षु पब्लिकेशन से, अट्ठाईस सौ प्लस बहुमूल्य क्वेश्चन और पांच आपको सॉल्व पेपर मिल जाएंगे। इसी के संग एक प्रैक्टिस सेट आता है, ये भी आपके साथ पूरी पूरी मदद कर देगा। ये दोनों बुक दोस्तों वो आपकी बेस्ट बुक रहने वाली है 2024 की, और ये आपके साथ पूरी पूरी मदद कर देगी। इस बुक को आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। देन दोस्त, देन दोस्तों अब आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो SSC GD के लिए हमें सारा Document ये सब रेडी कर लेना है। और अगर किसी भी Document में हमारा नाम गलत है या मम्मी का नाम गलत है, पापा का नाम गलत है, तो उसके लिए आपको टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। उसके लिए एफिडेविट पूरा दोस्तों काम में आ जाता है, कोई भी टेंशन की जरूरत नहीं है। और मेजर Document क्या क्या है मैं आपको फिर से बता देता हूँ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो हमें क्रूशियल डेट से पहले को बना लेने चाहिए। पहला है आपके मैट्रिक सर्टिफिकेट, दूसरा है दोस्तों आपके जो भी हायर एजुकेशन होगा वो आपके पास रहना चाहिए, तो ही आप फॉर्म अप्लाई के टाइम पे उसको ऑप्शन चूज करना। तीसरा दोस्तों आपके मूल निवास प्रमाण पत्र, जिसे हम डोमिसाइल सर्टिफिकेट कहते हैं, और वो अपने स्टेट से बनवाना। ऐसा नहीं कि किसी दूसरे स्टेट में आप रहते हो, एक दो साल रहे, वहां से आपने बनाने की कोशिश की, वहां से बनाने आपने फॉर्म अप्लाई टाइम वो स्टेट दे दिया है, बाद में भैया आपको दिक्कत हो जाएगा। और माइग्रेंट का ऑप्शन क्लिक मत कर देना अगले बार जैसा, बहुत ज्यादा इशू होता है। तो वो दोस्तों आपको एक रेडी करके रखना है डोमिसाइल सर्टिफिकेट। उसके बाद आपके S C, S T, O B certificate जो कि स्टेट लेवल के नहीं सेंट्रल लेवल के हैं, और जिसके पास इसका फॉर्मेट नहीं है, मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाओ, मैं फॉर्मेट डाल दूंगा, वहां से जाके इसको डाउनलोड कर लेना। ये दोस्तों आपके चार Document जो कि मेजर Document है। एनसी सर्टिफिकेट जिसके पास है उसका ठीक है, नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एनसी सर्टिफिकेट में अगर दोस्तों आपने येस कर दिया, आपके पास नहीं है, तो बाद में डॉक्यूमेंटेशन टाइम पे भी आपको रिजेक्शन का सामना करना पड़ेगा। ये चीज आप याद रखना। एनसीसी का बेनिफिट आप नहीं लेना चाहते हो तो भाई नो ही मारना अगर आपके पास नहीं है तो, अगर है तो येस मारना, क्योंकि एक बार आपने बेनिफिट ले लिया तो एनसीसी का भी एक्स्ट्रा मार्क आपके मार्क में ऐड हुआ है। और जब आप जाओगे डॉक्यूमेंटेशन टाइम पे तो आपके पास एनसी सर्टिफिकेट है नहीं, रिजेक्शन का स्लिप धरा देंगे, घर में लेके चुपचाप चले आना, वरना दो दिन का टाइम देंगे, दो दिन के अंदर सर्टिफिकेट लेके आओ। कहाँ से लेके आओ जब आपके पास एनसीसी है ही नहीं। तो भैया टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो है वही भरना प्रॉपर, और बस Document यही होता है। क्रूशियल डेट से पहले सब Document रेडी करके रखना, जो कि है हमारा क्रूशियल डेट 31 दिसंबर 2023। तो मेरे भाई सावधान हो जाओ, एसएससी का Document verification बहुत ही ईजी होता है और बहुत ही हार्ड होता है। जिसके पास सारे Document होते हैं उसके लिए बहुत ज्यादा ईजी होता है, और जिसके पास सारे Document नहीं होते उसके लिए बहुत ज्यादा हार्ड होता है। और आपको सब सब कोई जितने भी हो सारे डॉक्यूमेंट पास हो गए, आपके भाई की पूरी दुआ है। सारे Document पहले रेडी कर लो, और जितने भी Document होते हैं ये तीन साल तक वैलिड होते हैं, चाहे वो ओबीसी हो, चाहे दोस्तों आपके डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो, ये दोस्तों आपके तीन तीन साल तक वैलिड होता है। तो थ्री इयर्स के अंदर आपके पास अगर एससी, एसटी, ओबीसी या डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो ये वैलिड हो जाएगा। तो कोई भी टेंशन की जरूरत नहीं। और कोई भी Document ना पापा गलती हो तो एफिडेविट जिंदाबाद है, एफिडेविट एक्सेप्ट होता है। नेक्स्ट ईयर बहुत सारे सेंटर में हुआ था और इस ईयर में भी होगा मेरे ख्याल से, तो टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। और क्रूशियल डेट से पहले सारा Document रेडी कर लो। बहुत सारे बच्चों मुझे कमेंट कर रहे थे, तो देन दोस्तों मैंने कहा कि वीडियो आज बना ही देते हैं। तो Document के ऊपर ये मेरा पर्सनल वीडियो था, मैंने आपको ए टू जेड सारी जानकारी दे दी है। बाद बाकी Document verification लेकर थोड़ा सा भी डाउट आपके मन में रह गया है तो कमेंट सेक्शन खाली है मेरे भाई, जाओ फटाफट कमेंट करो, कौन से Document आपका डाउट है वो सारा डाउट मैं क्लियर कर दूंगा। फिक्र ही क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel है आपके साथ, आपका भाई है ना, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। बस आप SSC के लिए पढ़ाई करो, वो भी तन मन धन से। और मेरे दोस्त, मैंने जितना भी आपको टॉपिक्स बताया वो सारे टॉपिक्स को पहले कवर करो आराम से। अगर मैं जितना भी टॉपिक्स बताया, चाहे मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, Hindi हो गया, जीके हो गया, जीएस हो गया, ये सारे टॉपिक अगर कवर कर लेते हो तो आराम से SSC के एग्जाम में आपका एक चालीस नंबर मस्त रह जाएगा और कोई भी आपको रोक नहीं पाएगा। बहुत ही ईजी है, आपको लगता है बहुत ज्यादा हार्ड है लेकिन बहुत ज्यादा ईजी है। आराम से भाई क्वालिफाई हो जाएगा SSC का एग्जाम, बस थोड़ी सी मेहनत और कंफर्म सिलेक्शन, और कोई आपका सिलेक्शन रोक नहीं पाएगा। बस आपको मेहनत करनी है जी और जान से और सिलेक्शन कंफर्म होगा। बस भगवान है हमारे साथ, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। तो मैंने सारी जानकारी दे दी है, कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करो और मैं उसके ऊपर वीडियो पर्सनली बनाऊंगा भाई, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। आपका भाई है ना, फिर टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। जय हिंद, जय भारत, लव you मैं साहिब, भारत माता की जय, वंदे।